हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sleepy Classes में। दोस्तों, विमेंस डे सेलिब्रेट करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट सोशोलॉजिस्ट के बारे में जानकर। दोस्तों, हम हर हफ्ते ट्यूसडेज को सोशोलॉजी के कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स डिस्कस करते हैं। बाकी हमारे कंप्लीट कोर्सेज भी चलते हैं अगर आप UPSC वगैरह की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन उसके बियॉन्ड अगर जनरली चाहते हैं सोशोलॉजी के बारे में जानना तो शायद ये लेक्चर आपके बहुत काम का हो सकता है। अगर आप तैयारी कर रहे हैं UPSC की तब तो डेफिनेटली ही बहुत काम का है, उसके बियॉन्ड भी। ओके दोस्तों, जो विमेन सोशोलॉजिस्ट के बारे में पढ़ना इतना स्पेसिफिक, इतना खास क्यों है? दोस्तों, सबसे पहली बात तो है कि जो हमारे जैसे दुनिया भर में देखते हैं, अगर not only in our own country, दुनिया भर में एक ऐसा एक सिस्टम है जिसको पेट्रियार्की कहा जाता है। पेट्रियार्की मतलब पेट्री की आकी, मतलब that means जहाँ पे पुरुष प्रधानता है, जहाँ पे मेल सब कुछ लीड करते हैं, रूल करते हैं। हिस्टोरिकल उसके जो हो सकते हैं कुछ जो कारण रहे हों, लेकिन अगर हम देखते हैं अभी तो इसको थोड़ा इस पर अटेम्प्ट किया जाता है कि फीमेल्स को मौका मिले। जैसे आप फॉर एग्जांपल अगर आप UPSC एस्पिरेंट हैं, आप नोटिस करते हैं, आप खुद भी देखते हैं कि जनरली अगर घर से बाहर निकल कर पढ़ाई करनी है तो थोड़ा कम इंपॉर्टेंस दी जाती है विमेन, जो स्पेसिफिक अगर विमेन कैंडिडेट्स की बात करें तो थोड़ा कम इंपॉर्टेंस दी जाती है कि उनको जैसे घर से बाहर दिल्ली भेजा जाए पढ़ने, चेन्नई भेजा जाए, बैंगलोर भेजा जाए, घर वाले थोड़ा डरते भी हैं क्योंकि समाज का थोड़ा सा स्ट्रक्चर ऐसा है, ठीक है। तो इसीलिए अगर आप देखें UPSC एस्पिरेंट ही अगर देखें वहाँ पर ही अगर विमेन स्पेसिफिक वहाँ अगर आप एग्जाम्पल देखना शुरू करें, थोड़ा समाज में जो सेम चीज़ अगर मेल के लिए देखेंगे आप, थोड़ा रिलेटिवली ईजियर है, जो कि चीज़ एग्जिस्टेंस फीमेल के लिए इतनी ईजी नहीं होती। इसी तरह से रिसर्च करना, रिसर्च के लिए बहुत सारा जो फंडिंग जुटाना एंड then ऐसे पहले एजुकेशन प्राप्त करना जहां पर आप रिसर्च कर पाएँ। तो इसलिए फीमेल स्कॉलर्स बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं पढ़नी, ताकि हम उनको थोड़ा जो पढ़ें तो सही, उनकी आइडियाज़ के बारे में जानें, एक डाइवर्स पर्सपेक्टिव जानें एंड सेकेंडली सेलिब्रेट भी करें कि ताकि और इनकरेजमेंट मिले बाकी फीमेल स्कॉलर्स को आगे आने के लिए, ठीक है। तो इसीलिए ये लिखा जाता है कि ना सिर्फ रिस्पॉन्सिबिलिटी सिर्फ ओनली फीमेल्स पे नहीं है आगे आने की, मेल्स पर भी है कि वो जगह भी बनाएं, एक ऐसा माहौल बनाएं जहां पर थोड़ा इक्वालिटी की बात हो, ठीक है। मेल प्रेफरेंस और जैसे हम बात करते हैं सभी की तरफ, सब तरफ मेल ही मेल नज़र आते हैं हमें, जो इंपॉर्टेंट पोजीशंस पर हों चाहे, या फिर अगर हम बोलें कि ऐसे चाहे स्कॉलरली पोजीशंस पर हों, तो थोड़ा स्पेस हम क्रिएट करें जहाँ पर फीमेल्स भी आ पाएँ। इसीलिए शायद ज़रूरी हो जाता है कि विमेंस डे जैसी हम जो इवेंट्स सेलिब्रेट करें जहाँ पर हम एक ये आइडिया वापस लेकर आए कि हमें काम करना है, बहुत सोसाइटी को इक्वल बनाना है, ठीक है। डेफिनेटली बहुत से लोग ऐसा कहते हैं कि विमेंस डे सेलिब्रेट करने से थोड़ा हम एक, एक ऐसे माहौल बना देते हैं जहां पर विमेन को बार बार बताया जाता है इंफीरियर है, लेकिन दोस्तों सिर्फ विमेंस डे के थ्रू ऐसा नहीं होता। बहुत हमारी पूरी एग्जिस्टेंस में अगर हम देख, देखते हैं, पेट्रियार्कल सोसाइटीज़ में देखते हैं, बार बार फीमेल्स को बताया जाता है आप इंफीरियर हैं। तो इसलिए विमेंस डे को हम इंफीरियरिटी जताने, जताने वाला दिन नहीं, हम एक ऐसा दिन बनाना चाहिए, हमें एक ऐसा दिन समझना चाहिए जहां पर हम बता रहे हैं कि येस वी आर कंसर्न्ड, हम कंसर्न्ड हैं और हम सब मिलकर चाहते हैं, मेल फीमेल सब मिलकर चाहते हैं कि एक इक्वल समाज बने। वो हमारे सभी के लिए जो सस्टेनेबल है, हमारे पापा मम्मी के लिए, हमारी बहनों के लिए, भाइयों के लिए, सभी के लिए सस्टेनेबल है, ठीक है। तो इसीलिए इसीलिए इसको ऐसा जो नेगेटिव कॉनोटेशन की बजाय एक पॉजिटिव कॉनोटेशन के साथ अगर देखा जाए, एंड अगर हम कुछ इंपॉर्टेंट स्कॉलर्स की बात भी करें, मैं आपको चाहता हूँ बताना इनके इंपॉर्टेंट कॉन्ट्रीब्यूशंस कि क्या क्या इन्होंने पढ़ाई करी, क्या रिसर्च करके सामने निकाला, तो थोड़ा मज़ेदार भी हो सकता है एंड अकेडमिकली तो डेफिनेटली ही ये एनरिचिंग होने वाला है। ओके, सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं LEELA DUBE. हमारे एक बहुत ही एक फेमस एक सोशोलॉजिस्ट भी रहे, एंथ्रोपोलॉजिस्ट भी कहते हैं, सोशोलॉजिस्ट कहते हैं, S C Dube. S C Dube and LEELA DUBE नाम हमेशा ही इकट्ठे लिए जाते हैं। बहुत मेजर वर्क्स रहे इनके एंथ्रोपोलॉजी के एंड फीमेल स्कॉलर। एंड इन्होंने जैसे जो और जैसे अगर इनिशियल भारत में सोशोलॉजी जो स्थापित करने वाले जैसे हमारे सोशोलॉजिस्ट थे जी एस घुरे, ठीक है, तो घुरे की स्टूडेंट थी ये। एंड पर्टिकुलरली अगर इनकी हम बात करें जो जो दुबे जी की, तो पर्टिकुलरली इनकी जो इंपॉर्टेंट जो कंट्रीब्यूशन रही, इन्होंने इंडोलॉजी को उठाया। इंडोलॉजी का मतलब क्या हुआ दोस्तों, इन्होंने गोंड्स की जो स्टडी करी, पर्टिकुलरली ट्राइबल जो चीज़ों को स्टडी किया। एंड इंडोलॉजी का मतलब क्या होता है कि इन्होंने भारतीय पुराने टेक्स्ट उठाकर देखे, जो घुरे भी यही करते थे, पुराने टेक्स्ट उठाकर देखे, सांस्कृतिक टेक्स्ट उठाकर देखे एंड जाना कि क्या रीजंस क्या होते हैं कि पर्टिकुलर एक सोशल ऑर्डर बनता है या एक जो पर्टिकुलर चीज़ निकल कर आती है, ऐसा क्यों है। इन्होंने जो लक्षद्वीप में स्टडी करी एंड वहां पर जाना कि कैसे मुस्लिम जो एक समाज में मैट्रिलीनी चलती है, मतलब जो अगर जो नाम चल रहा है पीछे, जैसे आप सरनेम लगाते हैं ना पीछे, सरनेम आपके फादर का होता है यूजुअली, तो कैसे वहां पर लक्षद्वीप में एक पर्टिकुलर ग्रुप है जो मुस्लिम इस्लामिक जो जो ट्रेडिशन फॉलो करते हैं एंड मैट्रिलीनियल है। तो एक एक डिफरेंट तरह का एक चीज़ नजर आई कि पूरी पूरी दुनिया में जो पेट्रीलीनियल चलता है नाम, जो फादर का नाम कैरी होता है, सरनेम कैरी होता है, कास्ट कैरी होती है, तो ये मदर के कैसे कैरी हो रहा है उसके बारे में बात करी थोड़ा, इसलिए एंथ्रोपोलॉजिकल रिसर्च थी एंड उसके रीजन जानने की कोशिश करती है। देन ये देन ये इन्होंने बहुत पहले ही वार्न किया था सेक्स सिलेक्टिव अबॉर्शंस का, कि कैसे अगर विमेन का नंबर कम हो जाएगा तो विमेन के, के खिलाफ वायलेंस बढ़ सकती है, जो कि सालों बाद जो ट्रू होता हुआ नजर आया, लॉज बनाने पड़े उसके लिए। तो ये जो इसीलिए बहुत ही एक स्कॉलरली, अगर हम विजनरी की बात करें तो बहुत ही विजनरी पार एक्सीलेंस, पार एक्सीलेंस। देन इन्होंने कहा एक, एक जो एक पर्टिकुलर जागरेब क्रोएशिया की कैपिटल, वहाँ पर एक, एक जो कांग्रेस में गई एंड वहाँ पर उन्होंने कहा कि जो आप रिसर्च करते हैं, जो जो पर्टिकुलर एंथ्रोपोलॉजिस्ट थे और जो बाकी जो रिसर्चर्स थे, कि आप इस तरह रिसर्च करते हैं कि थोड़ा जो गवर्नमेंट आपको जैसे देख रही है, गवर्नमेंट आपके विचारों को सुनना चाहती है, तो इसलिए वो कह रहे हैं कि आप इस तरह रिसर्च कीजिए कि आपको जैसे कि किसी का डर नहीं है, ठीक है, आप खुलकर फ्री होकर रिसर्च कीजिए। जो बिग ब्रदर वॉचिंग यू कि आपको सरकारें देख रही हैं, या फिर अगर आपको जो बाकी आपके जो फंडिंग अथॉरिटीज़ देख रही हैं तो आपका फंडिंग बंद हो जाएगी, तो प्लीज़ कहते उसको छोड़िए, अदरवाइज सच उजागर नहीं हो पाएगा, समाज में बदलाव नहीं हो पाएगा। भारत सरकार ने इनकी रिपोर्ट को बहुत सीरियसली लेते हुए भारत में बहुत बदलाव किए थे, विमेन इक्वालिटी के जो लेकर जो मूवमेंट चली थी टुवर्ड्स इक्वालिटी, इनकी रिपोर्ट बहुत फेमस रिपोर्ट है। ओके।
Then IRAWATI KARVE जी। दोस्तों IRAWATI KARVE का हम जिक्र ज़्यादा पढ़ते हैं, ठीक है, क्योंकि हमारे पर्टिकुलरली अगर हम सोशोलॉजी की बात करें, UPSC ओरिएंटेड सोशोलॉजी, तो फैमिली का जो चैप्टर है उसमें इनका इंपॉर्टेंट जिक्र आता है। तो वहाँ पर भी अगेन जो कार्वे जी की अगर हम बात करें, ये भी जी एस घुरे की student and particularly one of the most important जो sociologist of India. And particularly अगर इनका नाम इरावती क्यों पड़ा, क्योंकि जो बर्मा में रिवर बहती है इरावाड़ी, तो उनके नाम पर इरावती। एंड इंडोलॉजिकल ट्रेडिशन को ही इन्होंने आगे कंटिन्यू किया पर्टिकुलरली। एंड अगेन जो फैमिली, किनशिप, कास्ट, रिलीजन पे बहुत लिखा। इनके जो बहुत फेमस एक कोट है जो विकीपीडिया पे लिखा हुआ है, वो क्या कहते हैं कि ladies, ladies while fighting with men for rights, why fight for only equal rights, always fight for more rights. ज़्यादा हक की लड़ाई करोगे तो बराबरी का तो सामने आपको बिठा दिया जाएगा। तो इसलिए वो कह रहे हैं कि ज़्यादा हक की लड़ाई लड़ो, लिबरेशन और ज़्यादातर जो इक्वालिटी तभी आ सकती है। ओके, देन उसके बाद जैसे पर्टिकुलरली अगर हम कार्वे जी की यहाँ बात करें तो कार्वे जी ने बहुत इंपॉर्टेंट डिस्टिंक्शन दी थी चार तरह के, किस तरह से जो, जो फैमिली के किनशिप के सिस्टम रहते हैं, north India, south India, east India, west India. तो हम पढ़ते भी हैं, इस पर लेक्चर भी अवेलेबल है हमारे जो यूट्यूब चैनल पर कि चार तरह के किस तरह के फैमिली सिस्टम्स अक्रॉस इंडिया। तो UPSC सवाल पूछता है इस पर, इंपॉर्टेंट है, इसलिए कार्वे, कार्वे जी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। Then I THEDA SKOCPOL, भारतीय नहीं है, अमेरिकन है, एंड यूएस में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में सोशोलॉजी विभाग को लीड भी करती हैं। एंड इन, इन्होंने बहुत ही रेवोल्यूशनरी आइडियाज़ दिए हैं कि कैसे जो सरकारें होती हैं, जो कैसे जो स्टेट है, स्टेट कैसे ऑटोनॉमस रह सकती है, बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट नहीं होगी कैपिटलिस्ट पर या फिर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट नहीं होगी फॉरेन पावर्स पर। क्या-क्या तरीके रहते हैं कि स्टेट ऑटोनॉमस रह सकती है। तो इनकी जो इंपॉर्टेंट जो, जो, जो वो, वो भी है वर्क है, वो सभी जैसे पर्टिकुलरली जो कंपैरेटिव पॉलिटिक्स एंड किस तरह से हिस्टोरिकली, हिस्टोरिकली किस तरह से बहुत से जो राज्यों ने खुद को मेंटेन रखा एंड अदरवाइज जो खुद को मेंटेन नहीं कर पाए, क्या कारण रहे। इनकी जो, जो रिसर्च एक टॉपिक इंपॉर्टेंट जो इनका जो वर्क है bringing the state back in, तो bringing the state back in में ये तीन तरह की बातें करती हैं कि ना, कहते हैं अगर स्टेट के पास रिलायबल इनकम हो, मतलब टैक्सेस वगैरह अगर स्टेट वसूल रही हो, गरीबों के पास टैक्स तो नहीं देने की कैपेसिटी होती, अमीरों पे अगर टैक्स लगा रही है ठीक से वो, देन अगर फॉरेन बहुत डेट नहीं है एंड देन ह्यूमन रिसोर्स अच्छे हैं स्टेट में, दैट मीन्स अगर आप जैसे ब्यूरोक्रेट वगैरह IAS आईपीएस बनेंगे, आप अच्छे रिसोर्स बनकर जाएंगे, THEDA SKOCPOL खुश होंगी, THEDA SKOCPOL कहेंगी कि आपका देश तरक्की करेगा फ्यूचर में। अगर अच्छे लोग सेलेक्ट होकर नहीं जाएंगे तो कह रहे हैं अच्छा ह्यूमन रिसोर्स नहीं जा रहा स्टेट के पास, स्टेट कोलैप्स कर सकती है फ्यूचर में। वो कह रहे हैं इन तीनों चीज़ों में से जैसे जैसे चीज़ें खराब होनी शुरू होती हैं, आपका फॉरेन डेट बढ़ता है, इनकम कम हो जाती है या ह्यूमन रिसोर्स खराब होते हैं, तो वो कहते हैं कि आप ग्रेजुअली देखेंगे कि स्टेट की कैपेसिटी डिक्रीज हो जाती है। रेवोल्यूशन तो आएंगे, रेवोल्यूशन को आप जो टैकल नहीं कर पाएंगे, फिर स्टेट वाले लोग टैकल नहीं कर पाएंगे एंड तख्ता पलट हो सकता है, आपका देश हो सकता है कि स्टेट को देखे कि स्टेट चली गई एंड वहां पर एनार्की भी आ सकती है। Russian revolution, French revolution, Chinese revolution को एग्जाम्पल में वो बताती हैं कि यहाँ पर यही चीज़ें लैकिंग थी एंड अकॉर्डिंगली रेवोल्यूशन हुआ। ओके, मतलब स्कॉचपॉल ने अगेन वैसे बहुत सारी जो चीज़ों पर लिखा है, रेवोल्यूशनरी पॉपुलेशंस कैसे रहती हैं, कि कैसे सोशल रेवोल्यूशन को हम बेस्ट एक्सप्लेन कर सकते हैं, एग्रीकल्चरल सोसाइटी से क्या ताल्लुकात हैं, मार्क्सिस्ट जो क्लास स्ट्रगल को यूज़ करती हैं अपने आइडियाज़ में, बहुत सारे इनका बहुत मैसिव वर्क का जो अगर देखें जो वर्क्स की जो लिस्ट लंबी है। GAIL OMVEDT, हमने स्पेसिफिक लेक्चर भी बनाया था, रिसेंटली इनका देहांत हुआ था, तो अकॉर्डिंगली GAIL OMVEDT एक ऐसी स्कॉलर भारत पढ़ने आई थी लेकिन यहाँ पर ही बस के रह गई। पर्टिकुलरली जो इन्होंने जो, जो फूले जी के जो, जो महात्मा फूले हैं उनके जो वर्क्स पर को स्टडी करना शुरू किया एंड then पाया कि काफ़ी ऑपरेशन होता है भारत में दलित्स का, तो उसके बारे में पढ़ना चाहती थी और यहीं पर ही बस के रह गई एंड जो हक की लड़ाई लड़ती रही दलित्स के लिए। Non Brahmin movement in western India से पढ़ाई शुरू करी, थीसिस शुरू करी, उसके बाद ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट बन, बनी यहाँ पर एंड बहुत सारे काम किए। पर्टिकुलरली जब डैम से लोग डिस्प्लेस हुए, कोयना रिवर पर डैम बनाया गया था तो वहाँ पर भी she was very active and इन्होंने अपने जो हस्बैंड के साथ मिलकर बहुत सारे जो सोशल जो वर्क किए हैं, जो लोगों के ऐसे लोग हैं जो बहुत मेहनत करते हैं लेकिन उनको हक की वहाँ पर जो कमाई नहीं मिलती या हक नहीं मिलता, उनके लिए काम किया। तो इनकी एसोसिएशन का नाम भी यही है, टॉयलर्स लिबरेशन लीग या फिर श्रमिक मुक्ति दल, है ना। देन जो Dalit and anti caste movements, environmental movements, farmer movement, women movement, तो ये रूरल जो एरियाज में जहाँ पर देखा जाता है कि थोड़ा ऑपरेशन ज़्यादा है, वहाँ पर इन्होंने ज़्यादा काम किया। अंबेडकराइट स्कॉलर भी इनको कहा जाता है। ओके, देन दोस्तों इंपॉर्टेंट एक स्कॉलर हमारे पास पुराने है ना, जो ऑगस्ट कॉम्टे के टाइम में HARRIET MARTINEAU इनका नाम, तो ये एक ऐसी इनिशियल सोशियोलॉजिस्ट में से एक हैं जिन्होंने बहुत काम किया है पर्टिकुलरली सोशियोलॉजी के लिए, लेकिन रिकग्निशन नहीं है। रिकग्निशन पता क्यों नहीं है? क्योंकि ये एक विमेन, एक वुमन स्कॉलर हैं एंड इसीलिए हम पढ़ते भी हैं। चाहे अगर आप कोई भी किताब उठा के देखते हो सोशियोलॉजी की, वहाँ लिखा गया है कि बहुत सारे स्कॉलर्स हम यहाँ पर मिस कर, कर रहे हैं क्योंकि शायद उनके बारे में हमें पता ही नहीं है, क्योंकि वो, वो क्या थी, विमेन थी। तो इसीलिए ग्रेजुअली रिसर्च हो रही है, इन इंपॉर्टेंट विमेन स्कॉलर्स के नाम निकल कर आ रहे हैं, तो उनमें से ही एक है HARRIET MARTINEAU। तो इन्होंने क्या किया, ऑगस्ट कॉम्टे के वर्क्स को इंग्लिश में भी ट्रांसलेट किया था एंड अकॉर्डिंगली इतना बढ़िया ट्रांसलेशन माना जाता है कि ऑगस्ट कॉम्टे ने कहा था कि वापस इसको प्लीज़ जो इनका जो ट्रांसलेशन है मुझे, मुझे फ्रेंच ट्रांसलेशन में करके दीजिए, क्योंकि मैंने सुना है इन्होंने मेरे वर्क को बहुत बढ़िया ट्रांसलेट किया है। तो एंड देन इन्होंने जो पर्टिकुलरली विमेन के स्टेटस को एनालाइज किया कि कैसे जो सब्जुगेशन हो जाती है मेन के अंडर एंड कैसे जो पॉलिटिकल मूवमेंट्स नहीं हो पाती एंड बहुत सारी चीज़ों के बारे में बात करी है। ऐसी चीज़ें जो इकोनॉमिक जो इंपॉर्टेंट है, पॉलिटिकल इकोनॉमी, जो लेसे फेयर की जो बात कहते हैं कैपिटलिज्म में इंडिपेंडेंस होनी चाहिए, कि कैपिटलिज्म में आज़ादी होनी चाहिए, अदरवाइज इंडिविजुअल बढ़िया काम नहीं कर पाएगा। उसके बारे में जैसे इनिशियली जो थियोराइज कर रही हैं, लेकिन सिंस इनको क्रेडिट नहीं मिला अकॉर्डिंगली इनका नाम इतिहास में इतने पन्नों में दर्ज ही नहीं है, नज़र ही नहीं आता। अदरवाइज इन्होंने इतनी सारी किताबें लिखी हैं एंड इतने सारे इनके जो आर्टिकल्स हैं पर्टिकुलरली जैसे मैरिज, चिल्ड्रन, डोमेस्टिक लाइफ, कैसे ज़रूरी है कि अगर हमें ऑपरेशन को पढ़ना है, कैसे ज़रूरी है अगर हमें डाइवर्स आइडियाज़ को पढ़ना है तो विमेन के आइडियाज़ को पढ़ना चाहिए, इसके बारे में इन्होंने बात की। लेकिन अगेन जो बहुत ही कम है जो अभी इनका जो जो वर्क्स हैं वो सामने आए हैं। ग्रेजुअली रिसर्च होती रहेगी, इनके वर्क सामने आते रहेंगे। आने वाली सदियों में हम देखेंगे कि ये इंपॉर्टेंट इनिशियल फाउंडिंग फिगर्स में से एक होंगी सोशोलॉजी की। ओके देन दोस्तों यहाँ पर एक Patricia UBEROI, ये भारत में इन्होंने आके बहुत काम किया पर्टिकुलरली एंड डाइवर्स चीज़ों के बारे में काम किया। अभी जैसे भारत में जैसे दिल्ली में बहुत सारे जैसे जो इंपॉर्टेंट जो ऑर्गेनाइजेशन के साथ काम करते हुए इंपॉर्टेंट जगहों पर ये पर्टिकुलरली जो ऐसे जो जो इंपॉर्टेंट चेयर को भी होल्ड करती हैं। ओके देन यहाँ पर अगर इनकी बात करें तो इनका जो प्राइमरी आइडिया क्या है, family, kinship, marriage, sexuality, sexuality, gender and Indo China comparison on various various things, ठीक है, इंडिया एंड चाइनीज सोसाइटीज में कंपैरिजन। एंड देन इनका एक जो इंपॉर्टेंट वर्क है Patricia UBEROI जी का, वो कह रहे हैं कि ना भारत में बहुत एक्सेसिव कंसर्न है, भारतीय स्कॉलरशिप में बहुत एक्सेसिव कंसर्न है जो स्कॉलर्स हैं कि joint family versus nuclear family, Bharat में जॉइंट है न्यूक्लियर है। वो कह रहे हैं इतनी बड़ी कोई बात नहीं है, ठीक है, इतनी कोई बड़ी बात नहीं है कि क्या फ़र्क पड़ेगा समाज पे, कैसे फैमिली लाइफ ख़राब हो रही है, ठीक हो रही है। तो इसीलिए वो इन्होंने बहुत सारी मूवीज़, पॉपुलर मैगजीन्स सब पे कॉमेंट करते हुए पर्टिकुलरली बात करती हैं किस तरह से जो कंटेम्प्रेरी कंसर्न्स हैं, आजकल के कंसर्न्स हैं, किस तरह से हम जो इतिहास में झांक के देख सकते हैं उनको, एंड इंपॉर्टेंट जो उन पर हम क्या एक इनपुट्स निकाल सकते हैं, कंटेम्प्रेरी कंसर्न्स पे बात करती हैं, ठीक है। तो ये इसीलिए जो पर्टिकुलर जो एक हमारी डिबेट चलती है, पॉलिन कोलेंदा भी हमारे यहाँ पर थी, तो पॉलिन कोलेंदा जी ने भी जैसे जॉइंट वर्सेस न्यूक्लियर पे काम किया, तो अगेन वो वही चाहती हैं बताना जो हमारी Patricia UBEROI जी कि इतना बड़ा कोई कंसर्न नहीं है जॉइंट वर्सेस न्यूक्लियर, हम बहुत ज़्यादा इस पर एनर्जी स्पेंड करते हैं भारत में। Okay, then Ann Oakley ji, chapter three अगर आप पढ़ते हैं सोशोलॉजी का, अगर हम रिसर्च की बात करते हैं, ANN OAKLEY ने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्ट्रीब्यूशंस दिए हैं in in mainstreaming women sociology कि अभी जैसे अगर देखें, जैसे इंपॉर्टेंट एक ये सोशोलॉजिस्ट जो यूके में रह के, ब्रिटेन में रह के एंड यूनिवर्सिटी कॉलेज में काम किया, अभी भी काम कर रही हैं, तो वहाँ पर जैसे इनका आइडिया क्या कि ना कैसे जो हाउस वर्क है वो भी तो काम है, उसको कैसे कितने कितने चुपके से लोगों ने, स्कॉलर्स ने इग्नोर कर दिया, उसको वर्क माना ही नहीं कि house work as work, and कैसे जो विमेन के जो काम है घर के बाहर कैसे इंपैक्ट होता है घर के काम से एटसेट्रा, है ना। सोशोलॉजिकल रिसर्च मेथड्स, इन्होंने जैसे कहा था जो मेन स्ट्रीम जो रिसर्च तरीके हैं, जो कॉमन रिसर्च के तरीके हैं, वो काफ़ी मेल स्ट्रीम है, है ना। इस पर लेक्चर बना के डाला हुआ है हमने चैप्टर थ्री में रिसर्च मेथडोलॉजीज में कि कैसे वो मेल स्ट्रीम है कि मेल्स ने अपने तरीके से बनाए हैं, काफ़ी अग्रेसिव हैं, काफ़ी इम्पर्सनल हैं, इंसान को रोबोट के जैसे ट्रीट करते हैं। तो इसलिए वो चाहती हैं ये मेल स्ट्रीम तरीकों को हम बदलें एंड थोड़ा सा फीमेल के जो तरीकों को लेकर आएँ, थोड़ा सा हम ऐसे लोगों से थोड़ा पर्सनल रेपो बनाएं। अगर आप सर्वे करने गए हैं, उनके बारे में जानते ही नहीं लोगों के बारे में, उनसे आपको कोई कनेक्ट ही नहीं है, तो वो आपको अच्छी इन्फॉर्मेशन क्यों देंगे, है ना। तो ऐसी ऐसी बातें लिखती हैं ये, तो एकदम से सोशोलॉजी को रिफॉर्म करती हैं। ओके, Then Sylvia Walby, Sylvia Walby आती हैं अगेन इंपॉर्टेंट एक जो contemporary female scholar, domestic violence पे एक्सेसिवली लिखती हैं कि कैसे पर्टिकुलरली कि जो पेट्रियार्की जेंडर रिलेशनशिप है जो वर्क में उसके बारे में बात करती हैं कि कैसे वो बहुत जो ड्रास्टिकली जो आजकल जो इंपॉर्टेंट एक टॉपिक है एंड कैसे हमें उसका एनालिसिस करना चाहिए एक ग्लोबल वर्ल्ड में, एक ग्लोबलाइज वर्ल्ड में किस तरह से उसका एनालिसिस होना चाहिए। तो एंड यही इसीलिए बात करती हैं कि जो डोमेस्टिक वायलेंस पे एक्सेसिवली इनके जो ब्रिलियंट आर्टिकल्स हैं हमने अपने लेक्चर्स में भी इनको डाला है सिल्विया वेल्बी के जो कंटेंट को बोरो करके। एंड then ये कि ओवरऑल की कैसे मेन डोमिनेट करते हैं, ऑप्रेस करते हैं एंड रादर उसके बाद कि इस पूरे प्रोसेस को एक स्ट्रक्चरल एस्पेक्ट मिल जाता है डोमिनेशन को एंड पेट्रियार्की में उसको बार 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 हम रिप्रोड्यूस करते रहते हैं, ठीक है। तो इसलिए इनइक्वालिटीज प्रोड्यूस होती हैं, इसके बारे में ये बात करती हैं। ओके, CAROL CHRIST चैप्टर है रिलीजन का। क्राइस्ट आपने नाम सुना तो आपको रिलीजन की याद आनी चाहिए। तो Carol Christ American sociologist and scholar, तो इन्होंने बोला कि ना कि जैसे जो इंपॉर्टेंट भगवान है जिनको हम इंपॉर्टेंट भगवान मानते हैं अक्रॉस रिलीजन्स, वो कह रहे हैं सारे इंपॉर्टेंट जो भगवान है जो अक्रॉस रिलीजन्स मोस्टली मोस्टली सभी के सभी मेन हैं। वो कह रहे हैं अगर सभी के सभी मेन हैं तो यहाँ पर एक प्रॉब्लम आ जाती है कि फीमेल क्या गॉड की पोजीशन पे नहीं पहुँच सकती, या फीमेल इतनी ऑल पावरफुल नहीं हो सकती, या फीमेल अगर हम बोलें कि क्या इतनी सुप्रीम नहीं हो सकती। तो वो कहते हैं ऐसे आइडिया समाज में जाना शुरू हो जाता है कि फीमेल कभी भी गॉड या सुप्रीम नहीं हो सकती। तो इसलिए बोलते हैं कि वक्त आ गया है कि थियोलॉजी छोड़ें, थियालॉजी पढ़ें। थिया मतलब गॉडेस, कि गॉडेस की हम जो थोड़ा सा स्टडी करें कि कैसे गॉडेसेस होती हैं एंड कैसे, या फिर कहते हैं अगर नहीं भी है तो let us create goddesses, goddesses create करनी पड़ेंगी, गॉडेस मूवमेंट चलाई इन्होंने, अदरवाइज तो कह रहे हैं समाज में कभी भी विमेन को इक्वल दर्जा नहीं मिलेगा। थियोलॉजियन कहती हैं कि मेल डोमिनेंस है इन रिप्रेजेंटेशन ऑफ गॉड, इसके बारे में बात करती हैं एंड अकॉर्डिंगली जो फीमेल जो पावर की लेजिटिमेसी वगैरह की बात करते हैं कि कैसे फीमेल की पावर को हम लेजिटिमेट कर सकते हैं समाज में अगर हम थियोलॉजिकल मूवमेंट चलाएं। Okay, SHULAMITH FIRESTONE, SHULAMITH FIRESTONE radical feminist, ठीक है, रेडिकल फेमिनिस्ट ऐसे जो इनके क्योंकि आइडियाज ऐसे हैं जो चाह रहे हैं समाज को बिल्कुल ही चेंज कर देना बहुत रैपिडली। किताब लिखती हैं डायलेक्टिक्स ऑफ सेक्स, ठीक है, डायलेक्टिक्स ऑफ सेक्स यहाँ पर पर्टिकुलरली इनका जो एक आइडिया है वो फ्यूचरिस्टिक बात करती हैं। वो कह रही हैं कि फ्यूचर में टेक्नोलॉजी आएगी, वो इंसान को या फिर पर्टिकुलरली विमेन को वो आज़ाद कर देगी चाइल्ड बर्थ से। वो कह रहे हैं चाइल्ड बर्थ से जैसे ही विमेन आज़ाद होंगी तो वो उनकी मेजर लिबरेशन शुरू हो जाएगी, क्योंकि वो बहुत डिपेंडेंसी विमेन की क्रिएट होती है बाकी समाज पर, मेल पर, जब वो चाइल्ड बर्थ के दौरान गुजर रही होती हैं। तो इसलिए वो बोल रहे हैं कि ये रादर जो सिर्फ और सिर्फ ये विमेन आज़ाद नहीं होंगी, जो इससे ऑपरेशन से मेन भी आज़ाद होंगे, क्योंकि जिस तरह की न्यूक्लियर फैमिली बनती है मेन पे दबाव रहता है कि आप भी फैमिली के लिए कुछ आपको जो पूरा करना है, जो सब कुछ जो अगर न्यूट्रिशन वगैरह तो आपको भी जाके बाहर मेहनत कीजिए एटसेट्रा। वो कह रहे हैं टेक्नोलॉजी आएगी, जैसे ही विमेन चाइल्ड बर्थ से आज़ाद होंगी, मेन एंड विमेन दोनों लिबरेट हो जाएंगे, पेट्रियार्कल न्यूक्लियर फैमिली भी चली जाएगी। इसीलिए इन्होंने रेडिकल फेमिनिस्ट ग्रुप भी बनाया एंड बहुत सारे थ्योरेटिकल मूवमेंट्स भी चलाई एंड बहुत जो अग्रेसिवली चाहती थी कि female, particularly female and gender technology का कहाँ पर मेल हो सकता है, साइबर फेमिनिज्म, जेनो फेमिनिज्म, कि फेमिनिज्म के आइडिया से कैसे लोग डरते हैं, उनको अवॉइड करना चाहते हैं, इसलिए इस पर भी चाहती थी ये बात करना, ठीक है। तो इसलिए important scholar. Then NAILA KABEER, particularly ये, ये भी जो एल एस ई, जो लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स है, वहाँ पर ये, ये स्कॉलर हैं and South Asia, South East Asia focus करती है हमारे लेक्चर्स में, आप ऑफन इनका मेंशन पाते हैं, ठीक है। ये बात किस पे करती हैं? Gender, poverty, social exclusion, labour markets की किस तरह से इकोनॉमी एंड किस तरह से सोशल डेवलपमेंट आपस में जुड़ी हुई है उसकी बात करती हैं। तो इनफॉर्मल इकोनॉमी पे बहुत एक्सेसिवली इन्होंने लिखा, हम इन्हें इनके मॉडल भी पढ़ते हैं इनफॉर्मल इकोनॉमी में। सोशल इकोनॉमिस्ट कहती हैं खुद को ये, क्योंकि poverty, gender and social policy issues को इंटीग्रेटेड तरीके से चाहती हैं देखना। ओके, इनफॉर्मल इकोनॉमी की कैसे कि पर्टिकुलरली जब इकोनॉमीज में बहुत फॉर्मेलिटी नहीं होती, फॉर्मेलिटी मतलब कि जब रूल्स के ड्रिवन नहीं होती, कभी भी किसी को निकाला जा सकता है, सैलरीज वगैरह कम मिलती हैं एंड कोई बहुत ज़्यादा जैसे लॉज वगैरह पालन नहीं किए जाते कि अगर, अगर मान लीजिए विमेन अगर प्रेग्नेंट हैं तो उनको जो पेड जो छुट्टी मिलेगी वो बात नहीं होती। तो इनफॉर्मल इकोनॉमी में बोल रहे हैं कि ज़्यादा नुकसान विमेन को होता है। एंड वो कह, इनका आइडिया है बहुत ज़बरदस्त आइडिया कि मैस्कुलिनिटी एंड फेमिनिटी, फेमिनिटी मतलब कि जो मैस्कुलिन और फेमिनिटी है ये इंक्रीजिंगली स्टीरियोटाइप हो रहे हैं। फॉर एग्जांपल जो लड़का है has to be muscular body होगी तो ही वो मेल कहलाएगा, जो अब विमेन है अगर उन्होंने अगर प्रॉपर मेकअप नहीं किया हुआ, लिपस्टिक नहीं लगाई हुई तो वो प्रॉपर फीमेल्स नहीं कहलाएंगी। वो कह रहे हैं स्टीरियोटाइप होते जा रहे हैं, ट्रेट्स जो हैं वो स्ट्रांग, उनके साथ वैल्यू अटैच होती जा रही है कि ये असली जो अच्छी फीमेल ऐसे दिखती है, अच्छा मेल ऐसा दिखता है, तो वो बायोलॉजिकल एस्पेक्ट को भी ये चाहती हैं हाईलाइट करवाना। ओके, देन दोस्तों एक इजिप्शियन स्कॉलर डॉक्टर थी NAWAL EL SAADAWI, ठीक है, हमने इनको भी अपने जो लेक्चर्स में कवर करते हैं ऑफन। एंड NAWAL EL SAADAWI क्या बोलती हैं कि पर्टिकुलरली जो फीमेल जो प्रॉब्लम्स हैं, साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स एंड इवन जो उनकी बायोलॉजिकल प्रॉब्लम्स, कैसे वो कनेक्टेड हैं ऑप्रेसिव कल्चर्स के साथ, पेट्रियार्कल कल्चर्स के साथ। तो इसीलिए ये पर्टिकुलरली ये जो निकाल कर लाती हैं आइडिया कि जो सोसाइटीज़ हैं वो एक पर्टिकुलर स्टेज ऑफ डेवलपमेंट पे पहुंचती हैं, वहीं जाकर पेट्रियार्कल सिस्टम एक्टिवेट होता है, ऑपरेशन ऑफ विमेन शुरू होती है, उसके पहले नहीं होती। एंड then इसीलिए बोलते हैं यूरोप एंड यूएस को बोलती हैं कि आपको लगता है कि आप इको सोसाइटी हो, नहीं, वो कह रहे हैं आपकी यहाँ पे विमेन काफ़ी ऑब्जेक्टिफाइड हैं, एक ऑब्जेक्ट के जैसे देखी जाती है जिनको यूज़ करो एंड इस्तेमाल करने के बाद चाहे आप फेंक भी सकते हो, डिस्कार्ड कर सकते हो। तो इसलिए बहुत क्रिटिकल है ये सोसाइटीज़ की जहाँ पर पेट्रियार्कल सोसाइटीज़ में जहाँ विमेन को नुकसान होता है। एंड देन वो कह रहे हैं रिलीजन पर्टिकुलरली इवॉल्व होते होते पेट्रियार्कल कल्चर में इस तरह से बन जाता है जो मेन है वो रिलीजन को डिस्टॉर्ट कर देते हैं अपने फायदे के लिए, अपने जो प्रिविलेजेस के लिए। ओके दोस्तों, अंत में एक बहुत ही जो एक ब्रिलियंट हमारे पास एक थियरिस्ट है, एज सच इनको क्लासिफाई करना कि ये फीम जो जो फीमेल सोशोलॉजिस्ट हैं या नहीं बहुत मुश्किल है, क्योंकि बहुत वाइड इन उनके आइडियाज़ हैं Simone de Beauvoir, ठीक है। ओके, अब ये पर्टिकुलरली जो ये बात करती हैं, ये बात करती हैं पर्टिकुलरली किसकी, एग्जिस्टेंशियलिज्म की। जैसे जो जॉन पॉल सार्त्र से सार्त्र या अल्बर्ट कामू, जो इनके जो पर्टिकुलर स्कूल को बिलोंग करने वाले एंड जो इन्हीं जो आइडिया से इत्तेफाक रखने वाले, तो इन्होंने किताब लिखी सेकंड सेक्स। सेकंड सेक्स में ये बात करती हैं कि जैसे कहते हैं इंसान है, इंसान एग्जिस्टेंशियलिस्ट जो थॉट है उसमें वो कहता है कि एग्जिस्टेंस प्रीसीड्स एसेंस, कि मैं पहले एग्जिस्ट करूं उसके बाद ही मैं समझूंगा मैं हूं क्या। वो कह रहे हैं ऐसे ही जो औरत है, औरत पहले जैसे ही पैदा होती है, पैदा तो ह्यूमन बीइंग होती है, लेकिन सामाजिक एंड ऐतिहासिक जो हमारे जितने भी चीज़ें हुई हैं आज तक, वो सभी चीज़ें मिलकर उसको वुमन बनने पे मजबूर कर देती हैं एंड अकॉर्डिंगली वुमन के साथ बहुत सारा अन्याय होता जाता है, ठीक है। एग्जिस्टेंशियलिस्ट थॉट को उन्होंने फेमिनिस्ट थॉट का एक जो वहाँ पर एक आइडिया दिया, रूप दिया, एंड इसीलिए वो कह रहे हैं कि स्टीरियोटाइप्स बनते जाते हैं, बनते जाते हैं, एंड इनका एक बहुत ही रेडिकल आइडिया है। वो कह रही हैं कि पर्टिकुलरली जैसे वो कह रहे हैं कि male should love a female and female should love a male, वो कह रहे हैं ऐसे क्यों है? वो कह रहे हैं ह्यूमन शुड लव ह्यूमन, ये होना चाहिए लॉ, ठीक है, ह्यूमन दूसरे ह्यूमन्स को प्यार करे, चाहे वो मेल हो चाहे फीमेल हो। तो इसीलिए पर्टिकुलरली वो same sex marriages, same sex अगर जो फैमिलीज की बात वहाँ शुरू होती है एंड उसको जो लेजिटिमेसी की, इसलिए बहुत ही ब्रॉड स्कॉलर हैं एंड वाइड जो आइडियाज़ पे काम किया एंड ओवरऑल अपने खुद की भी जो जो एग्जाम्पलिफिकेशन लाइफ से लोगों को मैसेज दिया कि आप स्टीरियोटिपिकल तरीके से जीते रहेंगे तो स्टीरियोटाइप्स ही पैदा होंगे समाज में, बार बार कल्चर नहीं बदलेंगे एंड कोई ऑपरेस हो रहा है तो होता रहेगा, ठीक है। तो इसलिए विमेन को बोलते हैं कि विमेन सेकंड सेक्स क्यों है, क्योंकि उनको इन्फीरियर टू मेन जो डिक्लेयर किया जाता है। वो कह रहे हैं ऐसा नहीं है कि सिर्फ विमेन ही एक पर्टिकुलर ऐसी जो चीज़ है जो कि जिनको इन्फीरियोरिटी के साथ यहाँ पे देखा गया। वो कह रहे हैं रेस में ऐसा होता है एक रेस सुपीरियर एक, एक इन्फीरियर, कास्ट में ऐसा होता है एक अपने आप को सुपीरियर बोलती है एक इन्फीरियर बोलती है। तो कह रहे हैं इसीलिए नेशनैलिटी में होता है कि एक नेशनैलिटी खुद को सुपीरियर दूसरे को इन्फीरियर बोलती है। वो कह रहे हैं फीमेल भी इसलिए सेकंड सेक्स हैं एंड इसलिए ऑपरेस्ड है एंड अदर्स। वो कह रहे हैं क्योंकि मेल एक्सप्लेन नहीं कर पाते फीमेल्स को तो बोलते हैं females are very mysterious, false aura दे दिया एंड मिस्टीरियस के होने के साथ उनको समझ नहीं पाए तो उसको समझना भी बंद कर दिया। एरिस्टोटल पे वो इल्जाम लगाती हैं कि एरिस्टोटल ने कहा कि female by virtue of a certain lack of qualities वो फीमेल हैं, कि ह्यूमंस में जब क्वालिटीज नहीं होती तो फीमेल बन जाते हैं। थॉमस एक्विनास वो को लिखती हैं वो कि कैसे वो कह रहे हैं कि female are nothing but imperfect man या फिर इंसिडेंटल बीइंग की हो गए बस इंसान बन गए जस्ट। जो थॉमस एक्विनास या एरिस्टोटल क्या कहते हैं कि जो बढ़िया सुपीरियर ह्यूमन बींग्स हैं मेन है। तो इसलिए बोलते हैं कि आपने जब आइडियाज ही ऐसे प्रॉपर प्रोपागेट करने शुरू कर दिए तो फीमेल के साथ अन्याय होना ही था। तो दोस्तों ये कुछ हमारे पास इंपॉर्टेंट आइडियाज़ थे। हर हम ट्यूसडे सोशोलॉजी के कुछ आइडिया डिस्कस करते हैं, कई बार थोड़े कम, कई बार थोड़े ज़्यादा, लेकिन इंपॉर्टेंट होते हैं आइडियाज़। UPSC का एग्जाम लिख रहे हैं तब तो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, तो इसीलिए ऐसे हम आइडियाज़ डिस्कस करते रहेंगे हमारे यहाँ पे ट्यूसडेज़ को भी। एंड ओवरऑल हमने बहुत से लेक्चर्स ऑलरेडी बना के डाले हुए हैं सोशोलॉजी को लेकर, एंड हमने बहुत सा कंटेंट हमारे पेड मॉड्यूल्स में कवर करते हैं। अगर आप एग्जाम लिख रहे हैं तो वहाँ पर टेस्ट सीरीज एंड पूरे के पूरे डिफरेंट तरह के जो लेक्चर्स हैं पूरा सिलेबस कवर करते हुए वो सब चल रहे हैं। आप इन जगहों पर Sleepy Classes की वेबसाइट पर कॉल करके या ईमेल के थ्रू इंक्वायर कर सकते हैं अगर आपको कोई क्वेश्चन है। बाकी आप कमेंट करके प्लीज़ डेफिनेटली बताइए कि आपको सबसे जो सबसे खास फीमेल सोशोलॉजिस्ट कौन सी लगती हैं, सबसे फैसिनेटिंग कौन सी लगती हैं। ठीक है दोस्तों, तो बस बाकी हम मिलते रहेंगे अपने जो वेरियस लेक्चर्स में एंड वेरियस जो वीडियोज़ में। बाकी अगर आज इसको आप एट्थ मार्च 2022 को देख रहे हैं तो हमारा जैसे हर एट्थ मार्च को फीमेल जब हम जब हम विमेंस डे सेलिब्रेट करते हैं तो हम एक छोटा सा डिस्काउंट कोड लगाते हैं, तो वो डिस्काउंट कोड भी चल रहा है आज। ठीक है, तो क्या है वो आप प्लीज़ जाके जानिए, आप कॉल कर सकते हैं क्या वो कोड है। अदरवाइज अगर आप उसको लेटर डेट पे देख रहे हैं तो वो एक्सपायर हो चुका होगा। ऑलराइट दोस्तों, चलिए मिलेंगे अपने अगले लेक्चर्स में दोस्तों। Bye bye, take care.